हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आगे की वीडियो देखने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से SUBSCRIBE कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहे सबसे तेज सबसे पहले। क्या आप जानते हैं चीनी सफेद ही क्यों होती है, या ये कि चींटियां हमेशा लाइन में ही क्यों चलती है, या फिर ये कि आखिर बस में सीट बेल्ट क्यों नहीं होते? अगर नहीं जानते तो बने रहिए आज के इस वीडियो के अंत तक, क्योंकि आज हम जानने वाले हैं ऐसे ही कुछ अनोखे सवालों के जवाब और कुछ अनोखे facts. तो चलिए शुरू करते हैं। सामान्य परिस्थितियों में और मानक प्रसंस्करण के तहत चीनी सामग्री के कारण भूरे रंग के रूप में बाहर आ जाएगी। असल में कच्चे गन्ने को उसके रस के लिए दबाया जाता है और कई प्रसंस्करण चरणों से गुजरता है, जिसमें अंतिम परिणाम भूरे चीनी के क्रिस्टल का निर्माण होता है। लेकिन अन्य रसायनों या पदार्थों को जोड़ने या चीनी बनाने की प्रक्रिया में एक नया चरण शुरू करके चीनी को पाउडर सफेद रंग में बनाया जा सकता है। ऐसे ही एक प्रक्रिया कच्चे गन्ने से निकाले गए रस में सल्फर डाइऑक्साइड मिलाने से होती है। वाष्पीकरण के लिए रस को संसाधित करने से पहले सल्फर डाइऑक्साइड को गन्ने के रस के साथ मिलाया जाता है, जिसका शाब्दिक रूप से मिश्रण पर विरंजन प्रभाव होता है। अकेले इस प्रक्रिया के साथ उत्पादित चीनी की क्रिस्टल सफेद हो जाएगी। चीनी को सफेद बनाने की एक अन्य प्रक्रिया में चीनी क्रिस्टल के भूरे या बाहरी कोटिंग को हटाने के लिए अतिरिक्त प्रसंस्करण शामिल है। इस प्रक्रिया से ब्राउन शुगर सफेद शुगर हो जाएगी और मिश्रण में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जैसे रसायन भी डालने पर ये और अधिक सफेद हो जाएगा। ये विशेष रसायन मिश्रण में विभिन्न अशुद्धियों को अवशोषित करने के लिए कार्य करेगा, जिसके परिणाम स्वरूप चीनी को सफेद किया जाएगा। कुछ निर्माण कंपनियां इस उद्देश्य के लिए फॉस्फोरिक एसिड का भी उपयोग करती है, जबकि अन्य कार्बन हाइड्रोक्साइड को पसंद करते हैं। तो मूल रूप से चीनी को भूरे रंग के बजाय सफेद दिखाई देने के लिए अतिरिक्त शोधन प्रक्रियाएं की जाती है। खाने की तलाश में जब ये चींटियां बाहर निकलती है तो उनकी रानी रास्तों में फेरोमोन्स नाम का एक रसायन छोड़ते हुए जाती है, जिसकी गंध को सूंघते हुए बाकी चींटियां भी उसके पीछे पीछे चलती जाती है, जिससे एक लाइन बन जाती है। यही वजह है चींटियां एक लाइन में चलती है। कार में तो सीट बेल्ट होते हैं और होने भी चाहिए, इससे एक्सीडेंट्स हो जाए तो ज्यादा चोट नहीं लगती। लेकिन बस में बहुत ज्यादा लोग सफर करते हैं, लेकिन फिर भी इनमें सीट बेल्ट क्यों नहीं होते? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बस के लिए गवर्नमेंट 80% खर्च उठाती है और इसका मेंटेनेंस ज्यादा लगता है। और दूसरी बात यह है कि अगर एक्सीडेंट हो जाए तो कार के मुकाबले बस धीरे से बाउंस करती है, जिसका परिणाम यह होगा कि किसी को भी ज्यादा चोट नहीं लगेगी। और दूसरा ये होगा कि जब भी एक्सीडेंट होता है तब लोगों को जल्दी से बस से उतरने की जरूरत होती है और सीट बेल्ट रहती है तो उन्हें उतरने में देरी होगी। दोस्तों, जब आप दो साल के थे तब आप कितनी लैंग्वेजेस बोल सकते थे? ज्यादा से ज्यादा माँ और पापा, है ना? लेकिन एक बच्चा दो साल की उम्र में ही चार भाषा बोलना सीख लिया था और बोलता भी था, और तीन साल की उम्र में ही उसने अलजेब्रा को आसानी से समझ लिया और चार साल की उम्र में एक यूनिवर्सिटी में फिजिक्स का गेस्ट स्टूडेंट था और सात साल की उम्र में नासा ने उसे अमेरिका में इनवाइट किया था। जी हाँ दोस्तों, मैं कोई कहानी नहीं बता रहा हूँ, ये एक सच्ची कहानी है और उस बच्चे का नाम है किम युंग योंग। और इसकी और एक खास बात यह है कि इसने पंद्रह साल की उम्र में पीएचडी कर लिया और इसका आईक्यू लेवल है 210, यानी सबसे ज्यादा। ये तो कोई सुपर माइंडेड बच्चा ही है, इसमें कोई शक नहीं। आप शहद को तो जानते ही हैं, शहद में खांसी जैसी बहुत सारे रोगों का इलाज है और इसकी सबसे बड़ी बात यह है कि शहद कभी खराब नहीं होता दोस्तों। शहद तीन हजार साल तक खराब नहीं होता, लेकिन इसे खुला छोड़ देने से शक्कर बन जाता है, लेकिन खराब बिल्कुल नहीं होता। इसका कारण यह है कि शहद में वाटर कंटेंट नहीं रहता और ये मधुमक्खी के पेट में जाके शुद्ध होके निकलता है। आपने माउंट एवरेस्ट की पिक को इंटरनेट पे तो देखा ही होगा। इसके बारे में एक रोचक तथ्य ये है कि इसका पिक 400 मिलियन साल पहले एक सागर के अंदर था। जी हाँ दोस्तों, एक सागर के अंदर। इसका पिक एक पत्थर से बना है और ये जिस सागर के अंदर दबा हुआ था उस सागर का नाम था टेथिस सी और ये समुद्र इंडिया एशियाई कॉन्टिनेंट के बीच में था। क्या आपने कभी ड्रैगन देखा है? नहीं देखा तो आपने नदी तो देखी ही होगी, लेकिन क्या आप ड्रैगन जैसे दिखने वाली नदी देखी है? तो चलिए मैं दिखाता हूँ। ये एक ब्लू ड्रैगन रिवर है जो कि पोर्तुगाल में स्थित है और इसका रियल नाम है ओडिलेट। इस बुल को देखिए, ये देखने में सेम कोई स्टैचू जैसा लग रहा है, लेकिन ये एक असली बैल है और इसे बेल्जियन ब्लू बुल कहा जाता है और इसकी जिम जैसी बॉडी डबल मसलिंग म्यूटेशन की वजह से हुआ है और इसका वजन करीब 1250 किलो तक का है और ये अपने बहुत ज्यादा गुस्सेदार स्वभाव की वजह से फेमस है। पाई का वैल्यू क्या है? Three point one four five nine two six. लेकिन इसे याद कैसे रखें? चलिए मैं आपको एक सिंपल ट्रिक बताता हूं। May I have a large container of coffee. मेरे साथ दोहराइए, may I have a large container of coffee. अब इस सेंटेंस में जितने भी वर्ड्स के लेटर्स है उसे काउंट करिए, फिर आपको पीआई की वैल्यू मिलेगी। है ना शानदार? इन दोनों लोगों को देखिए, ये लेदर पकड़ के खड़े हैं, लेकिन आपको बता दूं इन्होंने वन बिलियन जानवरों की जान बचाई है। अगर आप सोच रहे हो कि कैसे, तो सुनिए। इन्होंने कैक्टस के पत्तों से लेदर बनाया, जिसकी वजह से बहुत सारे जानवरों की हत्या रुक गई है। इनको एक सलाम तो बनता है। क्या आपने कभी रेड बुल पिया है? आपने इसके एडवर्टाइजमेंट में सुना होगा, इसका टैगलाइन है ये आपको पंख देगा। अभी ये फैक्ट इसी के बारे में है। एनर्जी ड्रिंक रेड बुल का टैगलाइन था it gives you wings. America में एक व्यक्ति ने रेड बुल के खिलाफ उसे पंख नहीं देने के लिए मुकदमा किया और कंपनी से जुर्माना के रूप में 93 करोड़ लिया। इस हिसाब से तो हम फेयर एंड लवली के खिलाफ और पॉन्ड्स के खिलाफ भी मुकदमा डाल के लखपति बन सकते हैं। ये तो अच्छा जरिया है पैसे कमाने का। हाल ही में एक 22 साल के युवक ने ई वेस्ट से 600 ड्रोन बनाकर पर्यावरण की रक्षा करने के साथ साथ इंडियन आर्मी की मदद की है। इसलिए पीएम मोदी जी ने इन्हें डीआरडीओ साइंटिस्ट घोषित किया है और इन्हें सम्मान भी दिया है। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक SHARE करें और आपको इसमें कौन सा फैक्ट ज्यादा पसंद आया COMMENT करके जरूर बताइए। वीडियो के अंत तक बने रह के सारे facts का ज्ञान प्राप्त करने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।